Subscribe कीजिए Gyan Center को और बेल आइकन दबाइए इलेक्ट्रिक और टेक्नोलॉजी के वीडियो सबसे पहले देखने के।
नमस्कार दोस्तों, Gyan Center चैनल में मैं विपिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज हम लोग बात करने वाले हैं single phase submersible motor starter की control wiring के बारे में। बात नहीं करने वाले हैं, आज हम लोग बनाने वाले हैं single phase submersible motor starter का control wiring. आप लोगों ने बहुत सारा कमेंट किया लास्ट वीडियो में कि भाई control wiring भी हमें वीडियो बना के बता दे, तो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ control wiring के बारे में, क्योंकि single phase submersible motor starter में कहीं ना कहीं कंफ्यूजन होता है control wiring में। अगर आपको single phase submersible starter बनाना है या फिर उसकी control wiring करनी है तो वहाँ पे जो सारे प्रॉब्लम होते हैं मैंने वो ट्राई किया ये वीडियो में पूरे कवर करने का और एक control wiring अच्छा सा बना के आपको दिखाया है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं single phase submersible motor starter की control wiring के बारे में। आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट किए control wiring बताइए, तो ये रहा पूरा control wiring diagram. चलिए अब इसको समझने की कोशिश करते हैं। पहले मैंने इसलिए बना लिया था कि आपका और मेरा दोनों का टाइम बचे, क्योंकि चालू वीडियो में diagram बनाना अच्छी बात नहीं है, बहुत टाइम लग जाता है और आप लोग बोर हो जाते, इसीलिए मैंने पहले ही बना लिया। अब देखते हैं वायरिंग diagram क्या है और कहाँ से कौन सी वायर आ रही है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए इनपुट सप्लाई, ये P लिखा है, ये फेज है, ये N लिखा है, ये न्यूट्रल है, और यहाँ पे मैंने लिखा है mcb, यानी कि ये control wiring यहाँ से पावर आ रहा है mcb में से। जरूरी नहीं है आपको भी mcb लगाना है, आप डायरेक्टली भी ले सकते हैं, मगर इतना समझ लीजिए कि ये control wiring है, पावर वायरिंग नहीं है। पावर वायरिंग diagram का ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है, आपको देखना है तो यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा ऊपर, वहां से आप देख सकते हैं या फिर चैनल पे जाके देख सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले इजी कौन सा वायर है, ये वाला न्यूट्रल। तो न्यूट्रल देखिए मैंने डायरेक्ट यहाँ पे ए टू पे दे दिया। ये ए टू क्या है, ये हमारा कॉन्टेक्टर है, ये कॉन्टेक्टर है, ठीक है, ये कॉन्टेक्टर, ये कॉन्टेक्टर, कॉन्टेक्टर का टर्मिनल है मैग्नेटिक कॉइल का ए टू और ए वन। यहाँ पे एक ऑक्सिलरी यूज हुई है, ये है एनओ, ये थर्मल ओवरलोड रिले है, ये रिले जिसका ये एनसी टर्मिनल है दोनों और ये एनओ टर्मिनल है, ठीक है। ये एनओ पुश बटन है, एक एनओ पुश बटन। तो ये चीज आप समझ लीजिएगा इतना कि कौन से कौन से पार्ट इसमें यूज हुए हैं, ठीक है। एक कॉन्टेक्टर, एक रिले, एनओ, एनओ पुश बटन, एक ऑक्सिलरी, बस यही। एल एन टी में थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, एल एन टी के जो d.o.l आप यूज करते हैं उसमें थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, वो भी मैं आपको समझा दूंगा इसी वीडियो में। अब समझते हैं न्यूट्रल वायर डायरेक्ट यहाँ पे गया कॉन्टेक्टर की मैग्नेटिक कॉइल के ए टू टर्मिनल में, यानी कि न्यूट्रल वायर का यहाँ पे काम खत्म हो गया हमारी control wiring में। अब आता है फेज वायर। फेज वायर सबसे पहले कहाँ पे गया, थर्मल ओवरलोड रिले में। रिले का एनसी टर्मिनल में गया और दूसरे एनसी टर्मिनल से बाहर निकला। सबसे पहले कोई भी control wiring thermal overload relay में जाती है या फिर सिंगल फेसिंग प्रीवेंटर में जाती है।
थर्मल ओवरलोड रिले में इसीलिए जाती है कि कभी भी हाई एम्पियर पे मोटर चली जाए, स्टार्टिंग में कुछ भी प्रॉब्लम हो तो thermal overload relay control wiring बंद कर देता है, कंट्रोल वायरिंग का पावर, और आपका जो मोटर है वो बंद हो जाता है क्योंकि यहाँ पे कॉन्टेक्टर बंद हो जाता है। तो सबसे पहले थर्मल ओवरलोड रिले में गया, रिले से बाहर निकल के ये डायरेक्ट ही गया है यहाँ पे हमारे एनओ पुश बटन पे। ये देखिए एनओ पुश बटन है। एनओ पुश बटन का काम ये होता है जब तक आप वो बटन को प्रेस करके रखेंगे तब तक यहाँ से यहाँ पावर जाएगा, जैसे ही छोड़ देंगे वो पावर बंद हो जाएगा। एनओ पुश बटन से होके ये सप्लाई यहाँ पे जो रेड वाली सप्लाई है कॉन्टेक्टर के ए टू टर्मिनल में, मैग्नेटिक कोयल के ए टू टर्मिनल में। मगर यहाँ पे एक ऑब्जलरी के वायर भी गया है। ऑब्जलरी का वायर कौन सा है ये देखिए, जैसे ही मैंने यहाँ पे रिले में से लिया या फिर ये एनओ पुश बटन के ऊपर हिस्से में से कोई भी आप समझ लीजिए, ये पावर जो है यहाँ से डायरेक्ट मैंने ऑब्जलरी में लिया, ऑब्जलरी में से निकल के ए टू में जाएगा। ये क्यों जाएगा? ये होल्डिंग के लिए। देखिए होल्डिंग क्या चीज़ होती है, जब तक आप बटन को प्रेस करके रखेंगे तब तक तो कॉन्टेक्टर ऑन रहेगा, मगर जैसे ही आप बटन छोड़ देंगे ये वाला कॉन्टेक्टर बंद हो जाएगा। तो उसको कंटिन्यूसली ऑन रखने के लिए ऑब्जलरी का यूज होता है। जैसे ही कॉन्टेक्टर ऑन हुआ, ये ऑब्जलरी एनओ है, ये भी ऑन हो जाएगा, तो ये पावर यहाँ से यहाँ इसको मिलने लगेगा कोयल के ए वन में। जब तक आप एनसी पुश बटन नहीं दबाएंगे तब तक ये मिलता रहेगा, ठीक है। एनसी पुश बटन ये रहा रिले में, मैंने अलग से इंस्टॉल नहीं किया है क्योंकि एल एन टी में ऐसा ही होता है। यहाँ पे ही आता है एनसी पुश बटन, ये आपको समझा दिया। जो हमारे एल एन टी के d.o.l starter है उसमें ऐसे ही टाइप का आता है, आपको बंद करने के लिए यह बटन प्रेस करना होता है और चालू करने के लिए ये होता है। यहाँ पे आप आराम से एक एनसी पुश बटन लगा सकते हैं, आपको करना कुछ नहीं है। ये दो वायर के बीच में जो ये वायर है इसके बीच में यहाँ पे आप एनसी पुश बटन, एक एनसी पुश बटन यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ आप प्रेस करेंगे तो बंद हो जाएगा, मगर यहाँ हमने यूज नहीं किया है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे पावर चला गया तो ये कॉन्टेक्टर ऑन हो गया, ठीक है। तो ये तो हो गया पूरा d.o.l motor starter. अब बात करते हैं, यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग कैपेसिटर लिखा है। ये क्यों लिखा है स्टार्टिंग कैपेसिटर, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग कैपेसिटर बनाया है और लिखा है। इसमें यही चीज एक अलग आती है स्टार्टिंग कैपेसिटर, ठीक है। जो हम थ्री फेज के d.o.l motor starter बनाते हैं वैसा ही होता है, सेम टू सेम आता है। और हाँ, अगर एल एन टी है तो ये जो ऑब्जलरी का कनेक्शन है ये नहीं आएगा। नहीं क्यों आएगा? क्योंकि जो हमारे एल एन टी के कॉन्टेक्टर होते हैं उसमें यहाँ पे फोर पोल का कॉन्टेक्टर आता है। फोर पोल का मतलब मेरा ये है कि यहाँ पे एक ऑलरेडी एक और टर्मिनल आता है, जो टर्मिनल आता है ये ऑब्जलरी का काम करता है और इसका पावर इसमें से जाता है, ठीक है।
तो ये पावर ही यहाँ पे इसको मिल जाता है, ये मैग्नेटिक कोयल का। तो इतना आप समझ लीजिए कि ये जो ऑब्जलरी है ये यहाँ पे आती है। उसमें आप देखेंगे एल एन टी के जो d.o.l है मोटर starter, उसमें आपको चार टर्मिनल दिख जाएंगे कॉन्टेक्टर में, ठीक है। जो चौथा टर्मिनल है वो लिंक दिया हुआ होता है रिले से और ऐसा सब कुछ। तो आपको समझना है कि ये एनो ऑब्जलरी है और कुछ नहीं है, तो इसमें ये ऑब्जलरी का कनेक्शन नहीं आता है और भी इजी हो जाता है। मगर आगे बढ़ते हैं इसको छोड़ के। चलिए ये सब मैंने यहाँ से हटा दिया। अब बात करते हैं स्टार्टिंग कैपेसिटर की। तो जी हाँ, स्टार्टिंग कैपेसिटर का भी यूज होता है। स्टार्टिंग कैपेसिटर का कैसे यूज होता है, इसमें स्टार्टिंग कैपेसिटर का ये काम होता है, जब आप मोटर का बटन प्रेस करेंगे ये वाला एनो पुश बटन, तो स्टार्टिंग कैपेसिटर भी ऑन होना चाहिए, और जैसे ही आप बटन छोड़ देंगे स्टार्टिंग कैपेसिटर भी ऑफ होना चाहिए। तो यहाँ पे हमें स्टार्टिंग कैपेसिटर का कनेक्शन कुछ इस तरह से करना पड़ेगा कि जब भी एनो पुश बटन दबाएंगे तो स्टार्टिंग कैपेसिटर ऑन हुआ और फिर ऑफ हो जाएगा, क्योंकि कंटिन्यूसली आप स्टार्टिंग कैपेसिटर को ऑन रखेंगे तो स्टार्टिंग कैपेसिटर खराब हो जाएगा, उसका काम नहीं है। तो कंटिन्यूसली ऑन रहने के लिए रनिंग कैपेसिटर है, स्टार्टिंग कैपेसिटर नहीं है। ये दो पाँच दस सेकंड के लिए यूज होता है, ठीक है। अब इसका कनेक्शन हम लोग करते हैं। इसका पावर कहाँ से लेना है, तो इसका पावर लेना है भाई कोई भी ये दो फेज में से, यहाँ पे एक न्यूट्रल में से भी ले सकते हैं, फेज में से भी ले सकते हैं। यहाँ पे तीन, ये पावर वायरिंग की बात आ गई। अब पावर वायरिंग में जो पावर वायरिंग का वीडियो बने उसमें आप समझ सकते हैं। तो मैं यहाँ से ले लेता हूँ इसका सप्लाई, ठीक है। ये यहाँ से ये मैंने लिया, ये चलिए यहाँ से ये लिया यहाँ तक, ठीक है। अब यहाँ से मैं ये एनो पुश बटन में एक और ऑब्जलरी ऐड कर दूंगा। ऑब्जलरी का क्या काम रहेगा, एनो ऑब्जलरी यहाँ पे ऐड कर दूंगा और यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। चलिए ये यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। ये स्टार्टिंग कैपेसिटर थे, एक वायर हमारा पहुंच गया। अब यहाँ से भी हमें सप्लाई निकालनी है बाहर, पावर तो दे दिया स्टार्टिंग कैपेसिटर को। अब यहाँ से मैं ये निकाला सप्लाई, यहाँ पे मेरी साइड में अगर यहाँ पे रनिंग कैपेसिटर है तो एक वायर ऑलरेडी यहाँ से आता ही होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने नहीं दिखाया है, कोई बात नहीं, हम यहाँ से ये सप्लाई ले लेते हैं। ये सप्लाई लेके जा रहे हैं डायरेक्ट। ये देखिएगा ये कहाँ पे गया, ये जो कैपेसिटर से हमने फेज बनाया ना, यहाँ पे जो मोटर की स्टार्टिंग वायरिंग में जाता है, स्टार्टिंग वायरिंग में जाता है, जो हमने फेज बनाया यहाँ तक जाता है। अब ये कैपेसिटर का काम क्या हो गया, यहाँ पे दो एनो पुश बटन की ऑब्जलरी लगी हुई है, ठीक है। अब क्या होता है, जब भी हम ये बटन प्रेस करेंगे एक कंट्रोल वायरिंग की ऑब्जलरी यहाँ पे ऑन होगी और दूसरी स्टार्टिंग कैपेसिटर की ऑन होगी। Control wiring, control wiring on हो गया, starter ऑन हो गया, कैपेसिटर भी उसके साथ साथ ऑन हो गया। जैसे ही बटन से हमने हाथ छोड़ा तो हाथ छोड़ते ही हमारा स्टार्टिंग कैपेसिटर बंद, ये वाली सप्लाई बंद, मगर यहाँ पे ऑक्सिलरी यूज हुई है, एल एन टी का है तो यहाँ पे चौथा पोल दिया हुआ है, वहां से ऑक्सिलरी यूज हुई है तो ये कंटिन्यूसली ऑन रहेगा, मगर स्टार्टिंग कैपेसिटर बंद हो जाएगा क्योंकि हमने यहाँ से एनओ यूज किया है। तो बस इतना ही सिर्फ डिफरेंस होता है हमारे कंट्रोल वायरिंग में थ्री फेज ड्यूअल और single phase submersible motor starter या फिर इंडक्शन मोटर starter में, जहां पे रनिंग कैपेसिटर और स्टार्टिंग कैपेसिटर दो चीज की जरूरत होती है, वहां पे हम ऐसा कंट्रोल वायरिंग करके उसको यूज कर सकते हैं। ये starter आप कॉन्टेक्टर से भी बना सकते हैं, अगर आपके पास थ्री फेज का एल एन टी का ड्यूअल मोटर starter पड़ा है उससे भी बना सकते हैं। आपको अलग से सिर्फ दो कैपेसिटर और एक एनो पुश बटन, उस, उसकी दो ऑक्सिलरी यूज करनी पड़ेगी। तो अब तो आपको ये समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई आपका क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, और प्रैक्टिकल वीडियो चाहते हैं तो भी बताइएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे प्रैक्टिकल वीडियो आपके लिए बनाने की। तो वीडियो आपने देखा, आपको जरूर से पसंद आया होगा। पसंद आया है तो कमेंट करके बताइएगा वीडियो अच्छा था, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हो सके तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और इसका प्रैक्टिकल वीडियो आप देखना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर से बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।